कल्पना कीजिए उस दृश्य की जब तेज बारिश आ रही हो और हम किसी एक रास्ते पर दुपहिया वाहन लेकर जा रहे हों। कोई व्यक्ति विशेष सामने से आए और कहे कि इस रास्ते से न जाएं तो बेहतर है, हो सकता है आपको 30 से 35 मिनट अधिक लगे, आप ये जो 4 से 5 किलोमीटर का राउंड है ये पूरा करके जाएं, ये शॉर्टकट अभी काम का नहीं है या ये रास्ता भी इतना बेहतर नहीं है क्योंकि गड्ढे बड़े हैं और कहीं ना कहीं दुविधा आ सकती है। वो व्यक्ति अपना रास्ता बदलता है, देरी लगती है परंतु गंतव्य तक सुरक्षित और ख़ुद को संरक्षित पहुंचा देता है। जब भी व्यक्ति विशेष के जीवन में ढैया और साढ़े साती का क्रम आ रहा हो, कार्यों में भले ही विलंब की स्थितियां निकल कर आए, कुछ हल्की फुल्की दुविधाएं भी सामने रहे, मन कई बार झुंझलाहट का शिकार हो कि ये कार्य तो हम करते आए हैं, अभी समय क्यों लग रहा है, परंतु जब व्यक्ति उस बात को समझ लेता है कि शनिदेव की ढैया का प्रभाव अभी सामने है, तो हमें यहाँ निरंतर प्रयास करने होंगे। हनुमंत उपासना के साथ में जीवन को बहुत गहराई से जोड़ना होगा और वहीं जो कार्य हम स्पष्टता से करते आए हैं उसमें अब नई योजनाओं के साथ में भी चलना होगा। जैसे उस व्यक्ति ने भले ही 30 से 35 मिनट अधिक लगाए, परंतु उस बरसात भरे मौसम में वो स्वयं को सुरक्षित पहुंचाने वाला रहा। ठीक इसी तरह से जब व्यक्ति समय की पहचान के साथ में चलते हुए विजुअलाइज कर पाए कि दुविधाएं आ रही है, परंतु अब ही जीवन की असली परीक्षा देने का समय है, जब ये मानस पटल पर अंकित हो तो व्यक्ति अपनी सफलताओं की ओर लगातार चलता रहता है, अपने प्रयासों में कहीं पर भी कमी नहीं लेकर आता। यही एक मंतव्य की स्पष्टता है। हम यहाँ शनिदेव परिवर्तन का चर्चा वृतांत जो 17 जनवरी 2023 से रहेगा, कर्क राशि के जातकों के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं। किस तरह की फल सूचनाएं सामने है, कौन सी संभावनाएं अंकित हो रही है तथा जब अष्टमस्थ रहेंगे शनिदेव यानी ढैया का क्रम चलायमान रहेगा तो यहाँ हमें क्या सावधानियां रखने की आवश्यकताएं रहेंगी, ये भी महत्वपूर्ण बात है। यहाँ आप गौर कीजिएगा कि इस चार्टिंग में राहु, बृहस्पति एवं केतु की स्थितियों को भी दर्शाया गया है। शनिदेव तीसरी दृष्टि से अपने नीचस्थ राशि स्थान को देखने वाले होंगे, तो वहीं राहु जो कि शनिदेव वत फल करते हैं, छाया वाले ग्रह हैं, सब्सटेंशियल पोजीशंस में इनका एविडेंस नहीं है, परंतु यहाँ जो इनका दृष्टि निक्षेपण रहेगा, एस्पेक्ट रहेगा, वो दशम भाव पर जरूर है। उत्तरोत्तर बलि केंद्र पर हालांकि शनिदेव की तीसरी दृष्टि में बेहतरी देने की ताकत है। नवग्रही व्यवस्था में सबसे नजदीक की दृष्टि शनिदेव को प्राप्त है, तो वहीं सबसे दूर की भी दृष्टि इसी ग्रही व्यवस्था को प्राप्त है। अब आप देखें कि सातवीं दृष्टि से शनिदेव यहाँ द्वितीय भाव को अपने आदर्श शत्रु राशि स्थान को देखने वाले होंगे, तो वहीं यहाँ का कारकत्व भाव प्राप्त है देवगुरु बृहस्पति को। और इसी के साथ में जो शनिदेव की दृष्टि के क्रम में दसवां आधार है, सबसे दूरस्थ दृष्टि नवग्रही व्यवस्था में महान्यायाधिपति है, तो इसी वजह से यहाँ जब पंचम भाव को देखने वाले होंगे पुनः देव गुरु बृहस्पति के कारकत्व प्राप्त भाव को देखेंगे। देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल 2023 के बाद यहाँ दशमस्थ प्रवेश कर जाएंगे। वहीं मंगल राशि स्थान में रहेंगे। गुरु राहु चांडाल दोष भी सामने बनने वाला रहेगा, ये एक स्पष्टता, परंतु शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी जो कि समगत ग्रह है। एक तरह से व्यापार और गृहस्थ भाव के आधिपत्य के साथ चलते हुए शनिदेव अब इसी आधिपत्य को लेकर अष्टम भाव में आ जाएंगे। तो पहले तो आप ये अंकित करके रखिएगा कि जॉब में या फिर बिजनेस में अब अगले ढाई वर्षों तक एक स्टेबिलिटी की रिक्वायरमेंट रहेगी। जो कार्य हम कर रहे हैं वहाँ बिल्कुल आराम तलबी और धीमेपन के साथ में चलने वाले हों। किसी भी तरीके की जल्दबाजी हम यदि स्वयं के लिए नहीं दर्शाते हैं तो उसे बेहतर कहा जाएगा। ये याद रखिएगा कि प्रयासों में विफलता आना एक बात है, परंतु प्रयासों से विफल होकर दूर हो जाना ये कहीं न कहीं व्यक्ति विशेष के लिए गलत बात है। इसी वजह से जब एट्थ हाउस की सैटर्न की अप्रोच हो, जो जो हिडन प्रॉब्लम्स लाइफ की रही है, जिसको हम इग्नोर करते आए हैं, जो अब एक तरह से पहाड़ नुमा शक्ल ले चुकी है, अब वो सामने आती है और उसका सामना करने के सिवा कोई और चारा नहीं है, तो वहाँ व्यक्ति की संकल्प शक्ति एवं दृढ़ता ही उसको वजह दिलवाती है। आप ये भी देखिएगा कि जॉब में यहाँ जो कॉन्स्पिरेसी क्रिएट करने वाली अप्रोच होती है, या कई बार छोटी-छोटी बातों की वजह से व्यक्ति स्वयं निराशावादिता का जो शिकार होता है, यहाँ हमने ये संकेत इस वजह से दिया कि शनिदेव कर्म भाव को देख रहे हैं, तीसरी दृष्टि से जब उत्तरोत्तर बलि केंद्र को देख रहे हो जहाँ राहु चलायमान हो, तो व्यक्ति संशय के आधार पर बहुत जल्दी खुद को पहुंचाता है। ये कार्य इस तरह से नहीं हुआ तो क्या होगा, ये व्यक्ति विशेष हमको दिक्कत देगा ही। जब व्यक्ति ऐसी बातों को सोचता है तो 70 से 80% तक खुद को पहले ही निराश कर जाता है, उससे संभलिएगा। देखिए, नवग्रही व्यवस्था के आधार के साथ में 12 भावों की बात करते हैं तो अष्टम भाव द्वितीय त्रिक है। यहाँ से आयुष्य की स्थितियों को देखा जाता है। स्वयं शनिदेव ही यहाँ के कारकत्व को लेकर चलते हैं। ये हिडन हाउस भी है। रिसर्च संबंधी अप्रोच, विदेश संबंधी गतिविधियों में यात्राएं कैसे जुड़ेगी, जो कि एक तरह से इनिशिएटिव है कहीं पर भी पहुंचने का।
वहाँ जब शनिदेव हो तो ये धीमी चाल के अधिपति हैं। आप ये देखें कि नौ ग्रहों में सबसे देरी से कोई ग्रह अपनी संचरणीय व्यवस्था को परिवर्तित करते हैं तो वो हैं स्वयं शनिदेव। तो इस वजह से व्यापारिक जीवन में भी मेटल संबंधी कामकाज में आप लंबे समय की कोई भी नींव को लगाकर चलना चाहते हैं उस ओर जा सकते हैं। विदेश के साथ में जुड़े हुए कामकाज में एक्सपोर्ट हो गया, सर्विसेज का एक्सपोर्ट हो गया, या फिर IT field के साथ में अपने कामकाज को स्थापित करना चाहते हैं जहां परिणाम तीव्रता से आते हैं दूसरे कार्यों की अपेक्षा। ये याद रखिएगा कि यहाँ अनजान लोगों के साथ भरोसा करने से बचें। व्यापारिक स्तर के ऊपर ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति के साथ में जुड़ना कतई हानिकारक नहीं है, वर्षों से जानते हैं, परंतु व्यावहारिक गणित अलग हुआ करती है, व्यापारिक गणनाएं बिल्कुल अलग। इस एक बात को बारंबार अपने मन में रखिएगा। ये भी याद रखिएगा कि यहाँ जो गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल है वो बनाकर रखा जाए। कामकाज कर रहे हैं उनकी सुनी जाए, उनको समय दिया जाए, क्योंकि सप्तम के अधिपति अष्टम में है। वहाँ से भी कई बार ऐसी हिडन प्रॉब्लम्स निकल कर आ जाया करती है। व्यक्ति बाहर अपनी ताकत को झोंक कर पूरे तरीके से कामकाज कर रहा है, परंतु जब आंतरिक विद्रोह आने लगते हैं घर परिवार के, तो दुविधाएं घर करने लगती है, उससे आप संभलिएगा। अब प्रमुख बात यह है कि आपने जहां कंस्ट्रक्शन लॉजिस्टिक्स में बहुत लंबे समय पहले निवेश किया था, धीरे धीरे परिणाम भी बेहतरी के साथ में मिल रहे थे। अब आपको लगता है कि बड़ा रुपया पैसा इन्फ्यूज़ किया जाए। आपसे नम्र निवेदन है, ऐसे निर्णय में खुद को बहुत ज़्यादा सावधान रखकर चलिएगा। गौर करें कि शनिदेव आदर्श शत्रु राशि स्थान को देख रहे हैं और उनकी तीसरी दृष्टि जो दशम पर है, ये स्पष्ट तौर पर दर्शाती है कि आपकी वर्तमान कर्मशीलता में जो रुपया पैसा लग चुका है उसके साथ में चला जाए। जो इनिशियल लेवल पर इन्फ्यूज़न और होते हैं फाइनेंसेस के, उसमें खुद को थोड़ा सा संभाला जाए तो अत्यधिक बेहतरी रहेगी। वहीं सबकॉन्शियस फियर की अप्रोच आपको डिस्टर्बेंसेस देने वाली हो सकती है, उससे भी आप संभलें। जहां देरी हो रही है कोई और रास्ता अपनाने से बचें जो कि फैसिनेशन के साथ में चल रहा हो, या फिर ये लग रहा हो कि इस रास्ते से तो ये कार्य ऐसे पूरा हो जाएगा, वहाँ संभलना आवश्यक है। हम उसी कन्वेंशनल मेथड के साथ में चल रहे हैं जो कि सामने है, ये याद रखिएगा। वहीं खुद को कई बार अव्यवस्थित पा सकते हैं आप। ऐसे कार्य सामने आए जो प्रायोरिटी में थे ही नहीं और हमको उस ओर जाना पड़ा, वहाँ से भी संभालने की स्वयं को ज़रूरत रहेगी। ये याद रखिएगा कि पिता के साथ में वैचारिक विद्रोह निकल कर आ सकते हैं तथा कई बार व्यक्ति सामना करने की तरफ आ जाता है कि हम जवाब देंगे। जो जड़े हैं उनको जवाब कोपले नहीं दे सकती, ये याद रखने की आवश्यकताएं बारंबार है। नौकरी पेशा जीवन में जहां पर भी परिवर्तन की गुंजाइश सामने निकल कर आती है, ये स्पष्टता रखने की ज़रूरत यहाँ पूर्णकालिक तौर पर है कि हम लॉन्गर टर्म के विज़न को अपने साथ में एस्टेब्लिश करके चलते चले जाएं।
वहीं शनिदेव की जो सातवीं दृष्टि यहाँ द्वितीय भाव पर है, अटके हुए रुपए और पैसे की पुनः प्राप्ति के साथ संबंधों को बिगाड़ने से बचिएगा। वाणी बहुत अधिक निष्कर्ष की ओर पहुंचने वाले नहीं हो। ये व्यक्ति ऐसा है, पांच मिनट में मिले और तय कर दिया। ऐसी गफलतों से अब ढैया के इस क्रम में कर्क राशि के जातक बारंबार बचाएं। इमोशनली एग्रेसिव होने से बचिएगा। वैसे भी जज्बात और जो सेल्फ मोटिवेशन का लेवल है वो दोनों ही एक साथ चला करते हैं ऐसे महानुभावों के लिए। इस वजह से पारिवारिक जन हो गए या फिर कामकाज के अंदर भावुक होकर कोई भी निर्णय लेना हो गया, वहाँ स्वयं को आप काफ़ी हद तक संभाल कर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। आप ये भी पाएंगे कि शनिदेव की जो दृष्टि पंचम भाव पर है, अब यहाँ स्थितियां बहुत अलग है। जो आप कामकाजी जीवन के अंदर स्वयं की क्षमताओं का परिचय नहीं प्राप्त कर पा रहे थे, यहाँ धीरे धीरे वो परिचय सामने होगा। रिएक्शंस को यदि आप दूर रखते हैं और जो भी स्थितियां सामने है उसकी सहज स्वीकारोक्ति बनाकर चलते हैं तो बेहतरी है। कार्य में दो घंटे रुकना पड़ रहा है, हम मन से बारंबार ये कह रहे हैं कि क्यों रुकें, किस वजह से रुकें, सब लोग तो जा चुके हैं, परंतु वहीं कहें कि नहीं, जिम्मेदारी है, ये स्थितियां चलेंगी। वहीं व्यापारिक जीवन में किसी भी व्यक्ति विशेष से मुलाकात की ओर गए, तीन घंटे चेयर पर ही बैठना पड़ा, उसके बाद मुलाकात का समय आया तो व्यक्ति फ्रस्ट्रेट होने लगता है। उस फ्रस्ट्रेशन से दूर रहना है। और वहीं स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में भी क्षमताएं कई बार हल्की फुल्की दुविधा ले सकती है, उसे संभलिएगा। हालांकि शनिदेव जो शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में चार प्रमुख भावों को देखा जाता है, उसमें से तीन प्रमुख भावों पर आधिपत्य रखने वाले होंगे। द्वितीय, पंचम और अष्टम की स्थितियां सिर्फ लाभ के घेरे से यहाँ पर मुक्त है शनिदेव की दृष्टि या फिर उनका स्थापत्य आधार। इसी वजह से आप ये देखिएगा कि यहाँ स्टॉक मार्केट में बहुत ही अधिक धीमेपन के साथ में निर्णय की स्थितियों को लेकर चला जाए। विद्यार्थी वर्ग यदि टेक्निकल एजुकेशन के साथ में स्वयं को लेकर चलते हैं तो बेहतरी है। रिलेशन में यहाँ अब धीमापन सामने निकल कर आ सकता है। कोई रिश्ता बना लग रहा था कि अब यह रिश्ता घर परिवार को बताया जा सकता है, चर्चाएं की जा सकती है, वहाँ रुकना आवश्यक रहेगा। ये भी याद रखिएगा कि जो आप संतान सुख की ओर अग्रसर है, वो महिलाएं जो लगातार कामकाज में रहती हैं और एक तरह से जो फैमिली वे की अप्रोच होती है उस तरफ भी बढ़ती हैं। ये याद रखा जाए कि ट्रैवल आदि को शुरुआती तीन महीनों में काफ़ी हद तक के लिए आप संभाल कर आगे बढ़ाते हैं तो बेहतरी रहेगी। हालांकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि यहाँ एक तरह से प्रभावी निक्षेपण बनाए हुए है, इससे हम इनकार बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये स्पष्टता भी रखे जाने की आवश्यकता है कि जो सप्तम के अधिपति अष्टम में है, व्यापार में हल्की फुल्की हानि कई बार व्यक्ति को घबराहट दे देती है और वो अपनी स्ट्रेटजी के साथ में बिजनेस चेंज के बारे में भी सोच लेता है।
उससे इस समय संभलने की ज़रूरत है। निरंतर तौर पर घर परिवार सहित सुंदरकांड का पाठ आप करते रहें। हनुमंत उपासना का जितना क्रम जीवन के भीतर श्वासों के स्पंदन के साथ में उतरता है, उतना ही व्यक्ति इस समय में अपने शक्ति संवाहक आधार को महसूस कर पाता है। तो ये था कर्क राशि के जातकों के लिए शनिदेव का 17 जनवरी 2023 से होने वाले राशि परिवर्तन का पूरा ही चर्चा वृतांत। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।